महिर्शी भ्रीगु ब्रह्मा जी के मानस पूत्रे थे उनकी पतने का नाम ख्याती था जो दक्ष की पूत्री थी महिर्शी भ्रीगु सबतर्शी मंडल के एक रिशी है सावन और भादर प्रद में वो भगवान सूर्य के रध पर सवा रहते है एक बार की बात है सर्वसती नदी के तट पर रिशी मुनी एकत्रित होकर इस विशय पर चर्चा कर रहे थे कि ब्रह्मा जी, शीर जी और विश्नु जी में सबसे बरे और श्रेष्ट कौन है इसका कोई निश्कर्ष ना निकलता देख उन्होंने त्री देवों की परिक्षा लेने के निश्चे किया और ब्रह्मा जी के मानस पूत्र महिशी ब्रीगु को इस काड़े के लिए निक्त किया गया महिशी ब्रीगु सरप्रतम ब्रह्मा जी के पास गया उन्होंने ना तो प्रणाम किया और ना ही उनकी स्तुती की यते एक ब्रह्माजिक क्रोधीत हो गया क्रोध की अधिक्ता से उनका मूख लाल हो गया, आखों में अंगारे दहकने लगे फिर यह सोच कर कि यह उनके पूत्र है उन्होंने हिदय में उठे क्रोध के आवेक को विवेक और बुद्धी में दबा लिया वहां से महिश्री भृगु कैलाश कया देवादी देव भगवान महादेव ने देखा कि भृगु आ रहे हैं तो वे प्रसन होकर अपने आशन से उठे और उनका आलिंगन करने के लिए भुजाय फैला दी किन्त उनकी परिख्षा लेने के लिए भृगु मुनी उनका आलिंगन अर्शिक्वार करते हुए बोले इसलिए मैं आपका आलिंगन कदापी नहीं करूंगा उनकी बात सुनकर भगवान श्रीप क्रोध से तिल मिला उठ है उन्होंने जैसे ही त्रिशुर उठा कर उन्हें मारना चाहां वैसे ही भगवती सती ने बहुत अनूनै विनैक कर किसी प्रकार से उनका क्रोध शांत किय इसके बाद विरीगु मूनी वैकुंठ लोग गया उससे मैं भगवान श्री विष्णु देवी लक्षिमी के गोध में सर रखकर लेटे वे थे हैं विरीगु ने जाते ही उनके वक्ष पर एक तेज लात मारी भक्त वतसल भगवान विष्णु सीग रही अपने आसन से इसलिए मैं आपका स्वागत नहीं कर सका आपकी चर्णों का सपर्ष तिर्थों को पवित्रे करने वाला हैं आपकी चर्णों के सपर्ष से आज में धन्य हो गया भगवान विष्णु का ये प्रेम बेवार देखकर महिशी भीगु की आँखों में आसु बहने लग गये है उसके बाद वे रिशी मुनियों के पास लोटाएं और ब्रह्मा जी, शीर जी और स्री विश्णु के यहां के सभी अनुभव विस्तार से कहा बताया उनके अनुभव सुनकर सभी रिशी मुनिय बड़े हैरान हुए और उनके सभी संदे दूर हो गए तब ही सभी भववान विश्णु को सर्विस्त्रेष्ट मान कर उनकी पूजा अर्चना करने लगे वास्तर में उन रिशी मुनियों ने अपने लिए नहीं बलकि मनुष्य के संदे को मिटाने के लिए यह सब ऐसी लिला रची थी तो कैसी लगी है आपको काम अच्छी लगी है तो प्लिस लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें थेंक यू